आज हम बहुत ही टेस्टी एकदम सॉफ्ट instant dhokla बनाएंगे, जिसमें हमें ना दाल चावल भिगोना है, ना ही पीसना है, ना ही सूजी का यूज़ करना है, ना फर्मेंटेशन के लिए रखना है और ना ही सोडा या इनो का यूज़ करना है। फिर भी ये ढोकला एकदम सॉफ्ट और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो बारिश में कुछ गर्मा गर्म खाने का मन करे तब इस तरह का ढोकला एक बार ज़रूर ट्राई करना।
जय जिनेंद्र सभी को। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
एकदम सॉफ्ट और instant dhokla बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप भरकर पोहा लिया है। तो कप हमें एकदम भरकर लेना है या फिर आप सवा कप भी पोहा ले सकते हो। और ये पोहा जो हम अक्सर ब्रेकफास्ट के लिए यूज़ करते हैं वही पोहा लिया है, यानी जो थोड़े थिक वाले पोहा होते हैं वही लिया है। तो पोहे को हमें तीन से चार बार अच्छे से वॉश कर लेना है, जिससे पोहे एकदम साफ़ हो जाएंगे। और इसे वॉश करने के बाद दस से पंद्रह मिनट के लिए भीगने के लिए रख देंगे, जिससे ये पोहे अच्छे से भीग जाएंगे। तब तक हम कढ़ाई में वन फोर्थ कप मूंगफली के दाने ऐड करेंगे और स्लो टू मीडियम फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए सींगदाना को हमें अच्छे से रोस्ट कर लेना है। तो तीन से चार मिनट में इस तरह से हम छिलका निकाल कर चेक कर लेंगे, यानी ये सींगदाना अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तब गैस बंद कर देंगे और सींगदाना को ठंडा होने के बाद दरदरा ग्राइंड करेंगे। तब तक हम ढोकला के लिए बैटर बनाएंगे। तो मैंने ये पोहे जो भिगाए थे उसे हम एक बाउल में डाल देंगे और रोस्ट किया हुआ सींगदाना का पाउडर भी ऐड करेंगे। आधा कप दही और आधा कप बारीक कटा हुआ कैप्सिकम ऐड करेंगे। आधी टीस्पून हरी मिर्ची की पेस्ट ऐड करेंगे। वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थ्री फोर्थ टीस्पून नमक, आधी टीस्पून चीनी, आधी टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और सारे मसाले को हम इस तरह से चम्मच से प्रेस करते हुए मिक्स करेंगे, जिससे दही पोहे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा और सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और पोहे भी थोड़े मैश हो जाएंगे। तो हमें मिक्सचर ग्राइंडर में ग्राइंड नहीं करना है, इस तरह से हल्के हल्के हाथ से हम प्रेस करेंगे और पोहे को और दही को और कैप्सिकम को एक साथ में अच्छे से मिला देंगे। अगर पोहे ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं तो आप एक से दो चम्मच पानी ऐड करेंगे, उससे ज़्यादा पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो मुझे तो ज़रूरत नहीं लगी थी तो मैंने पानी ऐड नहीं किया है। अब ऑयल से ग्रीस की हुई प्लेट में हम सारा बैटर ऐड कर देंगे और इस तरह से चम्मच से पूरी थाली में अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। तो हल्का हल्का प्रेस करते हुए हम स्प्रेड करेंगे, जिससे बैटर पूरी थाली में अच्छे से इवनली स्प्रेड हो जाएगा। तो ये ढोकला हमें बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है। अब इसे हम स्टीम करेंगे। तो मैंने यहाँ स्टीमर को गर्म करने के लिए रख दिया था। अब प्लेट को भी रख देंगे और ढककर दस से बारह मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। तो देखिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर मैंने दस से बारह मिनट के लिए स्टीम कर लिया है और इस तरह से नाइफ़ से चेक भी कर लेंगे। नाइफ़ क्लियर है यानी ढोकला स्टीम हो चुके हैं। तो गैस बंद कर देंगे और प्लेट को बाहर निकाल कर ढोकला को ठंडा कर लेंगे। और देखिए इस तरह से ढोकला अच्छे से ठंडे हो जाएंगे तब हम इसमें एक तड़का ऐड करेंगे। तो छोटे तड़के पैन में एक टेबलस्पून ऑयल गर्म हो जाए तब एक टीस्पून राई डाल देंगे। राई चटक जाए तो वन फोर्थ टीस्पून हींग और एक टीस्पून सफ़ेद तिल डालकर गैस बंद कर देंगे। अब पाँच से छः करी पत्ता और आधी टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और तड़के को हम ढोकला की थाली पे ऐड कर देंगे और चम्मच से अच्छे से पूरी थाली में तड़के को स्प्रेड कर लेंगे। तो आप चाहो तो चम्मच से भी स्प्रेड कर सकते हो या फिर इस तरह से स्पैचुला से भी आप स्प्रेड कर सकते हो। तो तड़का पूरी थाली में अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा। अब ढोकला को हम कट कर लेंगे। तो ढोकला जब प्रॉपर ठंडे हो जाए उसके बाद ही हम कट करेंगे। और जैसे हम नॉर्मल ढोकला कट करते हैं वैसे ही मैंने यहाँ स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। बहुत ज़्यादा छोटे पीस में कट नहीं करेंगे। तो देखिए यहाँ ढोकला कट करने के बाद थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देंगे। अब मैं आपको एक पीस निकाल कर भी दिखा रही हूँ। तो ये ढोकला ठंडे होने के बाद ही हम अच्छे से डिमोल्ड कर पाएंगे, नहीं तो ये ढोकला ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं तो टूट जाएंगे। तो ढोकला को हम तोड़कर भी देख लेंगे और तोड़ने से ही पता चल जाएगा कि ये ढोकला कितना सॉफ्ट बना है। और ये ढोकला बनाने के लिए हमने दाल चावल भी नहीं भिगाया है, ना सूजी का यूज़ किया है, ना ही इनो का यूज़ किया है।
फिर भी ये पोहे का instant Dhokla बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप भी बारिश में एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएंगे। Thank you.